स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल bj education में। एक और धमाकेदार वीडियो के साथ आपके लिए फॉरेस्ट गार्ड का प्रैक्टिस सेट सेकंड लेके मैं हाजिर हूँ आपके सामने। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, द धन अ धन क धन स धन अ क्या होगा? दस नहीं, दक्ष, दक्ष होगा दोस्तों। क्या होगा? दक्ष। क्वेश्चन नंबर टू, अग्नि का तद्भव रूप क्या है? अग्नि का तद्भव रूप है दोस्तों आग। सौम्यता ही नारी का सच्चा श्रृंगार होता है या सच्चा श्रृंगार है। तो श्रृंगार कैसे लिखते हैं दोस्तों? ऐसे लिखते हैं। स्मरण का विलोम शब्द है, स्मरण का विलोम शब्द है तो क्या होगा दोस्तों इसका? विस्मरण। चतुर्भुज में कौन सा समास प्रयुक्त है? चतुर्भुज यानी चार भुजाएं हैं जिसकी, बहुव्रीहि समास। मछली के समान आंखों वाली के लिए शब्द होगा मीनाक्षी। क्वेश्चन नंबर सेवन, दाल भात में मुसलचन कहावत का क्या अर्थ है? अतिथि का आना, बिना मतलब दखल देना, अतिथि का आना नहीं, दाल भात पर चटनी बिल्कुल नहीं, बिना मतलब दखल देना सही होगा दोस्तों इसका। क्वेश्चन नंबर एट, मात्रानंद का विच्छेद होगा मात्राधन नंद, मात्रधन आनंद, मात्रधन आनंद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा मातृधन आनंद। विनायक किस शब्द का पर्यायवाची है? विनायक शंकर का है, विष्णु का है, गणेश का है या ब्रह्मा का है? तो हम गणेश का है। तुरंग का अर्थ क्या होता है? तुरंग का अर्थ होता है घोड़ा। वह कवि, वह कवि जो तत्काल कविता करे उसे क्या कहते हैं? उसको कहते हैं आंसू कवि। विश्वास के योग्य के लिए सही शब्द होगा तो दोस्तों इसका विश्वासी मत कर देना, इसका सही आंसर होगा विश्वसनीय। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इस शुद्ध शब्द है इसमें दोस्तों परिस्थिति। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, का वर्षा जब कृषि सुखाने लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? अवसर चूक जाने के बाद सारे साधन बेकार, बेमेल वस्तु, परिश्रम से कम मिलना, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा अवसर चूक जाने के बाद सारे साधन बेकार। जिसकी उपमा न हो अनुपमेय। साबुन का बुलबुला किस कारण से रंगीन दिखाई देता है? तो ये दोस्तों व्यतिकरण के कारण। टीपू सुल्तान की राजधानी थी, टीपू सुल्तान की राजधानी है श्रीरंगपट्टनम, श्रीरंगपट्टनम।
निम्न में से एक प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है, मतलब अप्रत्यक्ष कर कौन सा है निम्न में से? तो यह है मूल्य संवर्धित कर, जिसको वैट भी कहते हैं। निम्न में से किसे, किससे जीनोम शब्द संबंधित है? तो ये हो जाएगा दोस्तों जीव के जीन से, जीव के जीन से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, वह कस्बा जिसमें, वह कस्बा जिसमें अमेरिकन सील कमांडो द्वारा ओसामा बिन लादेन मारा गया, निम्न में से कौन सा है? तो वो है आपका एबटाबाद, एबटाबाद। आनुवंशिकता के जनक के रूप में ख्यात वैज्ञानिक है जे जे मेंडल। ये दोस्तों आपके लिए कनिष्ठ सहायक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और फॉरेस्ट गार्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा राज्य मुख्यतः नगरीकृत है? तो इसमें दोस्तों तमिलनाडु सबसे ज़्यादा मुख्यकृत है, मुख्य नगरीकृत है, उसके बाद महाराष्ट्र हो गया। और अगर ऑप्शन में गोवा होगा तो दोस्तों सबसे पहले गोवा लगाएंगे आप, उसके बाद तमिलनाडु, फिर महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, माननीय उच्चतम न्यायालय की भाषा है? तो यह है दोस्तों केवल अंग्रेजी। रेड क्रॉस का मुख्यालय है Geneva. Indian Space Research Organisation ISRO का मुख्यालय है दोस्तों बंगलुरु में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, संसार का सबसे बड़ा नगर समावेशक कौन सा देश है? तो ये है टोक्यो। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन एन आर एच एम का निम्न में से कौन सा हिस्सा नहीं है? तो ये दोस्तों आपका आंगनवाड़ी स्कीम। भारत की जनसंख्या नीति के अनुसार जनसंख्या जनसंख्या स्थिरीकरण को प्राप्त करने का उद्देश्य किस वर्ष तक है? तो यह आपका 2045 तक। निम्न में से कौन सा पादप हेरोइन का स्रोत है? तो यह है दोस्तों पॉपी। गढ़वाल मंडल का सृजन होने से पूर्व तक जिला देहरादून निम्नलिखित मंडलों में से किस एक भाग का था? तो यह है सहारनपुर में था। उत्तराखंड का राज्य पशु है, तो यह है कस्तूरी मृग। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्न में कौन उत्तराखंड में अवस्थित नहीं है? तो यह है दोस्तों आपका हिंदुस्तान एयर एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ये आपका बेंगलुरु में है। कहाँ है? बेंगलुरु। समकालीन इतिहासकारों के द्वारा किस मुगल सम्राट को मुजद्दिद की उपाधि दी गई? तो ये दी गई दोस्तों औरंगजेब को। तुलसीदास कौन सी पुस्तक के रचयिता है? तो तुलसीदास ने ये सारी पुस्तकें लिखी है दोस्तों, कवितावली भी, गीतावली भी, रामचरितमानस भी।
निम्न में कौन सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेता है? तो यह है ओजोन परत, ओ थ्री। निम्नलिखित में से किसे वारकरी संप्रदाय का संस्थापक माना जाता है? तो यह है ए और सी, मनोहर और मिस्किन दोनों को। शाहजहां ने करतारपुर का युद्ध किसके विरुद्ध लड़ा था? तो ये लड़ा था गुरु गोविंद सिंह के विरुद्ध। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, अपरदन का सामान्य चक्र किससे संबंधित है? तो ये है दोस्तों नदीय अपरदन। उत्तराखंड राज्य के संदर्भ में निम्न कथनों में से एक सही नहीं है। यह भारत का सत्ताईसवां राज्य है, बिल्कुल सही। इसकी व्यवस्थापिका एक सदा सदनात्मक है, सही। इसे पिचानबे विकास खंडों एवं अठहत्तर तहसीलों में विभाजित किया गया है, सही। इसकी विधानसभा में पिछहत्तर सदस्य है, नहीं, तो ये गलत हो गया। द्विलेन हिमालय हिमालयन हाईवे का निर्माण हो रहा है, वह जिन स्थानों को जोड़ता है वो जोड़ता है त्यूनी और लोहाघाट को। निम्न में से एक कमिश्नर ऑफ हिल्स के रूप में जंगलों के विनाश को रोकने वाला था, तो ये था रैमजे। निम्न राष्ट्रीय राजमार्ग समूह में एक उत्तराखंड की सीमा के अंतर्गत आता है, तो ये आता है अठावन, बहत्तर और तिहत्तर, option C, option C right हो जाएगा इसका। Question number forty four, Nanda Rajjat को डॉट डॉट अंतराल के बाद मनाया जाता है, बारह वर्षों के। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ है दोस्तों? तो ये है हल्द्वानी में। उत्तराखंड में चिपको आंदोलन की प्रेरणा थी गौरा देवी, और गौरा देवी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों लाता, लाता गांव में। वैगनेर के अनुसार महाद्वीपीय विस्थापन के लिए निम्नांकित में से कौन सा बल शक्ति उत्तरदायी है? तो यह है ज्वारीय बल। सूची एक को सूची दो के साथ मिलान कीजिए, तो कृष्णा, कृष्णा हो जाएगा आपका दोस्तों भीमा, ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र आपका हो जाएगा तीस्ता, गोदावरी आपका हो जाएगा इंद्रावती और यमुना हो जाएगा आपका चंबल। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। इंडियन नेशनल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला, प्रथम महिला कौन थी दोस्तों? तो ये थी एनी बेसेंट, उन्नीस सौ सत्रह में बनी थी। और प्रथम भारतीय महिला कौन थी? ये थी सरोजिनी नायडू। ये कब बनी थी? उन्नीस सौ पच्चीस में।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, वायुदाब के माप की इकाई है, तो यह है हेक्टा पास्कल। निम्नलिखित में से किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है? यह है भारत के महान्यायविद को। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो ये है दोस्तों मध्य पाषाण काल में पहिए का आविष्कार। तो दोस्तों पहिए का आविष्कार हुआ था उत्तर पाषाण काल में। समुद्र टीला जिसका सपाट शिखर है किस नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है आपका निमग्न द्वीप। एक ही प्रकार का वातावरण जीवन यापन या संस्कृति के भिन्न तरीकों के लोगों के लिए भिन्न अर्थ रखता है। यह कथन निम्नलिखित की अवधारणा से संबंधित है। तो यह है संभववाद, option D, option D. Question number fifty five, नीचे नीचे दो वाक्य दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो कथन ए है, सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगाल और डच व्यापारिक प्रतिनिधियों को अपने मार्ग से हटा दिया। और कथन आर है, इंग्लिश व्यापारी उच्च कोटि के माल को सस्ती दरों पर बेचते थे। तो दोस्तों ए तो सही है लेकिन आर गलत है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए सत्य है किंतु आर असत्य है। किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी की योजना किस वर्ष लागू की गई? तो ये की गई थी दोस्तों उन्नीस सौ अठानवे में। प्रथम हरित क्रांति निम्नलिखित के उत्पादन तथा उत्पादक से मुख्यतः संबंधित थी, तो ये थी गेहूं से। भारत में छोटे तथा लघु उद्योगों के विकास के लिए उत्तरदायी शीर्ष वित्तीय संस्था है, तो ये आपका दोस्तों सिडबी, सिडबी है। इसकी स्थापना कब हुई थी? दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे में, दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे में। अंतर्राष्ट्रीय रूप से लेन देन की गई समस्त सेवाएँ किस डब्ल्यूटीओ समझौते के अंतर्गत शामिल है? तो ये है आपका दोस्तों GATS, option number A GATS. Question number sixty, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान आई I R S कहाँ है? तो यह है देहरादून में। संविधान सभा ने भारतीय संविधान को कब अपनाया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास। और लागू कब किया था? 26 जनवरी 1950 को। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। और अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा।
सिक्सटी टू, यहाँ पे आपको फिर मिलान करना है, तो ये हो जाएगा आपका सराई खोला, ये हो जाएगा आपका पाकिस्तान। तरखान वाला डेरा, ये हो जाएगा आपका राजस्थान। कुनाल, कुनाल आपका हो जाएगा हरियाणा और शिकरपुर आपका हो जाएगा गुजरात। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Question number sixty three, USB का तात्पर्य क्या है? यूएसबी का तात्पर्य है यूनिक सीरियल बस नहीं, यूनियन सीरियल बस नहीं, ये हो जाएगा यूनिवर्सल सीरियल बस। उत्तराखंड की प्रथम महिला पुलिस महानिदेशक है, ये पटवारी के पेपर में पूछा गया है दोस्तों 2023 में। तो मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जिस किताब से पूछा जा रहा है वहाँ से आपके लिए प्रैक्टिस सेट लेके आ रहा हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। उत्तराखंड की प्रथम महिला पुलिस महानिदेशक है कंचन चौधरी भट्टाचार्य। नीचे दो वाक्य दिए गए हैं, एक को कथन ए और आर कहा गया, तो ये हम पढ़ लेते हैं। औरंगजेब के शासनकाल के उत्तरार्ध में मुगल अमीर वर्ग में राजपूत मनसबदारों की संख्या में कमी आई। औरंगजेब ने दक्कन से आए अमीरों को बड़ी संख्या में जागीरें प्रदान की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए असत्य है किंतु आर सत्य है। उत्तराखंड में द्वितीय राजभाषा का दर्जा किस भाषा को है? तो ये संस्कृत है। संस्कृत कब से हमारी द्वितीय राजभाषा है? 2010 से। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में तिल्लियों की संख्या है 24। उत्तराखंड में निम्न में से एक धाम सम्मिलित नहीं है, तो रुद्रनाथ धाम नहीं है, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री धाम है। टोडा जनजाति का आवास है, वेरी इंपॉर्टेंट। अभी द्रौपदी मुर्मू की जनजाति पूछी थी तो टोडा जनजाति का आवास भी पूछ सकते हैं। तो ये है ऑप्शन डी नीलगिरी श्रेणी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, राज्य में वाणिज्यिक, औद्योगिक, शैक्षिक तथा राजनीतिक गतिविधियों के संबंध में सबसे बड़ा तथा सर्वाधिक प्रभावी नगर है, तो ये दोस्तों प्रमुख नगर। इनमें से कौन सा सामाजिक संजाल नहीं है? देखो ऑर्कुट भी है संजाल, सामाजिक संजाल फेसबुक में भी होता है, ट्विटर में भी होता है, परम नहीं है क्योंकि परम एक क्या है, कंप्यूटर है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? तो ये है आपका प्रस्तर उपकरण बनाने की कार्यशाला इसमपुर। मेहरोली, मेहरौली दिल्ली स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ में नाम अंकित है, तो यह है चंद्र का। धान का उत्पादन करने वाले क्षेत्र संबंधित है, तो यह अधिक जनसंख्या घनत्व से। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्णन।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, मानव प्रजातियों के वर्गीकरण के लिए निम्नलिखित में से किस कसौटी का उपयोग किया नहीं जाता? कान का। स्थानांतरीय खेती की अनिवार्य विशेषता क्या है? तो यह है खेतों का चक्र। भारत की न्यायिक अकादमी कहाँ स्थित है? तो यह भोपाल में स्थित है। निम्न में से कौन सा पादप बायोडीजल का मुख्य स्रोत है? यह है जेट्रोपा। क्या है? जेट्रोपा। कुल्टी, बर्नरपुर तथा हीरापुर में लौह एवं इस्पात संयंत्रों को एक में मिला दिया गया है, जिसका नाम है भारतीय लौह एवं इस्पात कंपनी। निम्न में से कौन सा प्रदूषक जैव विघटक है? डीडीटी है, नहीं है। एल्यूमिनियम है, नहीं है। मर्क्यूरिक लवण नहीं, तो इनमें से कोई नहीं सही हो जाएगा। चौथ एक कर था जिसे वसूलते थे, वेरी इंपॉर्टेंट, ये है मराठा। चौथ एक कर था जिसे वसूलते थे, कौन वसूलते थे? मराठा लोग। किस मंगोल सेनापति ने अलाउद्दीन खिलजी को हराया था? तो यह हराया था आपका कुतलक ख्वाजा और तारंगी ने। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यह है टिटलागढ़ रेलवे उपकरण, ये गलत है। निम्नलिखित प्रकार के मेघों में से कौन से आकाश में उच्चतम स्तर में दिखाई पड़ते हैं? तो यह है पक्षाभ कपाशी। नीचे दो वक्तव्य है, ये वक्तव्य पढ़ लेते हैं हम। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का ब्रिटिश द्वारा दमन कर दिया गया, कुछ को छोड़कर, जैसे कि झांसी की रानी। बहुत कम भारतीय शासकों ने इस विद्रोह में भाग लिया। तो ये हो जाएगा ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है। अठारह एटी सेवन क्वेश्चन है आपका, मिस्र नदी, मिस्र नील नदी का उपहार है, यह कथन किसका है? तो ये कथन है हेरोडोटस का। भारत में ग्रामीण से नगर प्रवास के लिए निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है? तो यह आपका हो जाएगा रोजगार। निम्न कवियों में से कौन कृष्ण भक्त कवि थे? तो कृष्ण भक्त कवि थे आपके रसखान। कबीर निर्गुण के थे, तुलसी राम के थे। भूगोल को मानव पारिस्थितिकीय विज्ञान के रूप में किसने परिभाषित किया? तो ये किया था बैरोज ने। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित महानगरों में से किसमें सबसे अधिक जनसंख्या है? तो वह है मुंबई में। महात्मा गांधी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले को। तुर्कान ए चिहलगानी का उल्लेख किसमें सबसे पहले किया गया? तो ये किया गया तबकात ए नासिरी में।
ये आपके रीजनिंग है, रीजनिंग आपको मैं अभी बताऊंगा। आगे है, एक अखबार में सदैव होता है, तो एक अखबार में सदैव कागज होता है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, यदि ड्रामा स्टेज से संबंधित है तो टेनिस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो टेनिस है कोर्ट से संबंधित। अब आपका रीजनिंग देख लेते हैं। रीजनिंग है आपका पहला नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर का रीजनिंग आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ। ये तो नाइन्टी फोर में दिया आपको six fifteen twenty eight four five six five twenty. तो हम इसको ऐसे खड़े में करेंगे, खड़े में करेंगे सिक्स और एट को इंटू करेंगे, सिक्स से इंटू एट फोर्टी एट हो गया, प्लस थ्री करेंगे तो फिफ्टी वन हो गया। वैसे हम इसको इन दोनों को इंटू करेंगे, उसके बाद फाइव को ऐड करेंगे। वैसे हम इसको करेंगे, इन दोनों को इंटू करेंगे और ट्वेंटी को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो आपका नाइन्टी फोर का हो जाएगा सी वन ट्वेंटी। अगला है नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव तो नाइन्टी फाइव में आप पहले ऐसे ए बी सी डी लिख लेंगे, उसके बाद एच और एस एक साथ आ गए, एफ और यू, ये एच एस एक साथ आ गए, एफ और यू एक साथ आ गए, तो डी के साथ क्या आएगा, डी के साथ आएगा डबल, तो डी के साथ डबल आ गया, तो आपका नाइन्टी फाइव का आंसर हो गया, नाइन्टी फाइव का आ जाएगा आपका डबल। वैसे अब नाइन्टी सिक्स का देखेंगे, नाइन्टी सिक्स आपका one three one three seven fifteen thirty two, तो one into one into two कर दिया प्लस वन तो थ्री हो गया, three into two into equals to six plus one seven, वैसी seven into two fourteen plus one fifteen, वैसी फिफ्टीन इंटू टू हो जाएगा थर्टी और thirty plus one thirty one. तो यहाँ पे आपका जो थर्टी टू ऑप्शन है, थर्टी टू है, यहाँ पे आपका ऑप्शन गलत दिया है, यहाँ पे थर्टी वन दिया है, गलत संख्या का पता लगाना है तो थर्टी टू हमारी गलत संख्या और वहाँ पर थर्टी वन आएगा। और आपका है एक क्वेश्चन ये, यदि G O equals to thirty two तथा S H E equals to forty nine है तो सम का मान होगा, तो सम का मान होगा आपका, ये आपको करके दिखाता हूँ मैं, ये पहले आपको ए बी सी डी लिखनी है और नंबरिंग आपको पीछे से डालनी है, आपको नंबरिंग कहाँ से डालनी है, पीछे से डालनी है। जैसे जी है, जी है तो आपका जी आ गया यहाँ पर ट्वेंटी, ट्वेंटी जी हो गया, और ओ है आपका ट्वेल्व, ओ है आपका ट्वेल्व, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये हो गया थर्टी टू जो क्वेश्चन में बता रहा है। वैसे ही एस एच ई, तो एस है आपका एट, एच है आपका नाइनटीन और ई है आपका ट्वेंटी टू। इन तीनों का ऐड करेंगे तो फोर्टी नाइन। ये क्वेश्चन की बात हो गई। तो क्वेश्चन कह रहा है सम को क्या लिखेंगे, तो सम को भी हम ऐसे ही देख लेंगे। सम हो गया आपका एस हो गया आपका एट, ओ हो गया आपका ट्वेल्व, एम हो गया आपका फोर्टीन और ई हो गया आपका ट्वेंटी टू। इन सबको ऐड करेंगे तो फिफ्टी सिक्स का आंसर आ जाएगा। तो ये आपका फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब एक आपका आखिरी सवाल बचा है, शिल्पी का, शिल्पी का परिचय कराते हुए ऋचा ने कहा यह मेरे पिता। तो शिल्पी, शिल्पी का परिचय कराते हुए ऋचा ने कहा, ऋचा ने कहा यह, यह मतलब यह शिल्पी मेरे पिता, मतलब ऋचा के पिता, ऋचा के पिता, ऋचा के पिता की इकलौती पुत्री, ऋचा के पिता की इकलौती पुत्री कौन हुई? ये खुद हुई। ऋचा के पिता की इकलौती पुत्री की इकलौती पुत्री है। तो ये शिल्पी से ऋचा का क्या संबंध हो गया? तो ये शिल्पी जो है ऋचा की पुत्री होगी, मतलब ऋचा शिल्पी की माँ हो गई। ऋचा शिल्पी की क्या हो गई? माँ हो गई। तो माता इसका सही हो जाएगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ऐसे ही और कॉन्टैक्ट कंटेंट पाने के लिए। धन्यवाद।